नमस्कार दोस्तों, Study Forum में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, FIFA world cup Russia 2018 के बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। जितने भी इसके इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं वो सारे के सारे इस video में कंप्लीट हैं। गाइज, ये इम्पोर्टेंट इसलिए हो जाता है कि ये चार सालों में एक तो होता है पहली चीज़, दूसरी चीज़ की आने वाले एग्ज़ाम जो भी हैं आपके railway के एग्ज़ाम्स हो गए, यूपी police के एग्ज़ाम्स हो गए, ssc के एग्ज़ाम्स हो गए, यूपीपीसीएस के एग्ज़ाम हो गए, पीसीएस के एग्ज़ाम हो गए, किसी भी एग्ज़ाम में, किसी भी स्टेट के एग्ज़ाम में ये आपके lekhpal video हर एग्ज़ाम में एक से दो क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाएंगे। और गाइज़, अगर ये वीडियोज़ आपने अंत तक देख लिया तो आपको फिर इससे फीफा वर्ल्ड कप से जितने भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे कभी गलत नहीं होंगे। देखिए, स्टार्ट करते हैं रशिया का जो 2018 में हुआ है, रशिया में हुआ है। इसमें फाइनल में दो टीमें रही हैं, फ्रांस और आपका क्रोएशिया रहा है, उनमें से फ्रांस विजेता रही है। ठीक है, तो चलिए देर न करते हुए पहले हम स्टार्ट कर देते हैं इस video को। देखिए, important फैक्ट डिस्कस करने से पहले कुछ फीफा वर्ल्ड कप के बारे में, उसकी हिस्ट्री के बारे में देख लेते हैं। देखिए, फीफा का फुल फॉर्म क्या होता है? फीफा का फुल फॉर्म होता है federation international de football association होता है। ठीक है, इसकी हिस्ट्री के बारे में थोड़ा सा देखें तो ये फाउंडेड हुआ था ट्वेंटी फर्स्ट मई 1904 में, ये बनाया गया था 21 मई 2004 में। इसके हेडक्वार्टर की बात कर देते ये ज्यूरिख स्विट्ज़रलैंड में, ये ज्यूरिख की स्पेलिंग एच यहाँ पे नहीं होगा, स्विट्ज़रलैंड में है। प्रेसिडेंट की बात करें तो प्रेसिडेंट हैं इसे गियानी इन्फेंटिनो। गाइज, अगर आपको ये वीडियोस अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें यदि आप पहले वीवर हैं आप तो। यदि आप चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं तो बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, जिससे हमारी इंपॉर्टेंट वीडियोस अपलोड हो तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। video को लाइक करें और दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं FIFA world cup Russia 2018 के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। यहाँ पे हम इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थोड़ा सा देखेंगे, उसके बाद हम लास्ट में multiple choice question भी अटेम्प्ट करेंगे, जिससे कि हमारा एक क्विक रिवीजन हो जाए। थर्टी क्वेश्चन होंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, इससे बाहर नहीं आएगा गाइज, I am sure, ये मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ। चलिए, हर स्पोर्ट्स की तरह इसमें भी एक शुभंकर है, इसका ऑफिशियल मैस्कॉट था वोल्फ ज़ेविवका। वोल्फ ज़ेविवका है क्या? ये रशिया का एक, आप समझ सकते हैं, वहाँ पे एक भेड़िया है, उसका नाम ज़ेविवका है। ये आप पिक्चर में देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पे दिखाया गया है। ठीक है, ये हमारा जो है ज़ेविवका नाम का वो भेड़िया यहाँ का शुभंकर है। एक क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट बनता है, देखिए रशिया की पहली बात तो हम जान लेते हैं, रशिया की करेंसी क्या है? रशिया करेंसी रूबल है। उन्होंने रूबल एक हंड्रेड करेंसी, हंड्रेड रूबल की एक करेंसी लॉन्च डाक टिकट जारी किया हुआ था, ठीक है। वो किसके ऊपर था वो मैं बता दूं आपको कि एक वहाँ के गोलकीपर लेव याशिन को ये हंड्रेड रूबल के डाक टिकट जो है इनको डेडिकेट किया था। इनका पिक्चर यहाँ पे देख सकते हैं हंड्रेड रूबल में, ठीक है। उसके बाद कुछ important facts हैं, इन फैक्ट्स को देखने के बाद हम स्टार्ट करते हैं MCQ multiple choice. देखिए गेंद फुटबॉल का नाम क्या था जो 18 में हुआ है 2018 रशिया में, उसके फुटबॉल का नाम क्या था? तो वो टेलस्टार था। इसको किस कंपनी ने बनाया? इसको बनाने वाली कंपनी का नाम था एडिडास, ठीक है। तो ये एडिडास कंपनी ने बनाया था, ठीक है। एडिडास ने टेलस्टार बनाया था। सबसे ज़्यादा गोल किस टीम ने दागे हैं? सबसे ज़्यादा गोल अगर किसी टीम ने दागे तो वो है बेल्जियम। पहली बार किस देश की टीम ने हिस्सा लिया, यानी कि किस देश की टीम ने पहली बार फीफा वर्ल्ड कप ने भाग लिया, तो वो पनामा और आइसलैंड थे, ठीक है। गोल्डन शूज़ विनर कौन थे? तो गोल्डन शूज़ देखिए जो विनर्स होते हैं गोल्डन शूज़, गोल्डन का शूज़ मिलता है उनको, ये हैरी केन थे, ये इंग्लैंड के हैं। पहली बार फेयर प्ले रूल्स का जो प्रयोग किया गया था जापान और सेनेगल। देखिए फेयर प्ले रूल्स होता है कि जैसे कोई टीम टाई कर गई, सेम टू सेम अंक मिल गया किसी को, तो उसमें फेयर प्ले रूल्स का प्रयोग करके पहली बार ये इतिहास में हुआ है फीफा वर्ल्ड कप में। जापान और सेनेगल दोनों फाइनल में थे, सॉरी फाइनल माफ़ करिएगा, दोनों के स्कोर जो थे बराबर हो गए थे, तो वहाँ पे ये रूल्स बनाया गया था। सबसे कम उम्र के खिलाड़ी कौन है? तो सबसे कम उम्र के खिलाड़ी हैं डेनियल अर्जानी, ये ऑस्ट्रेलिया के मात्र पंद्रह साल एक सौ बावन दिन के हैं, ठीक है। गोल्डन बॉल विजेता है, गोल्डन बॉल है Luka Modric. Golden best goalkeeper या गोल्डन ग्लव्स किसको मिला है? थेबॉट कोर्टोइस, बेल्जियम के रहने वाले हैं, ठीक है। फाइनल मैच रूस के किस शहर में हुआ था? तो फाइनल मैच रूस के मॉस्को शहर में हुआ था, ठीक है। फीफा वर्ल्ड कप 2022 का आयोजन कब होना है? तो देखो फीफा वर्ल्ड कप 2022 का आयोजन कहाँ होना है? कतर में। 2026 का आयोजन होना है मैक्सिको, अमेरिका और कनाडा, तीनों संयुक्त रूप से इसको करेंगे। गाइज एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि हमारे चैनल पर ऑलरेडी फ्यूचर में होने वाले स्पोर्ट्स, फ्यूचर में जो भी गेम्स होंगे उसकी एक वीडियो ऑलरेडी चैनल पे अपलोड है, आप उसको देख लेंगे तो जितने भी स्पोर्ट्स होने वाले हैं उसके देश का नाम किस सन में होगा वो, वो पूरा शेड्यूल आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगा। अगर उस वीडियो को देख लेते हैं कि एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि ये स्पोर्ट्स कहाँ पे होगा, वो सारी इन्फॉर्मेशन हो जाएगी। जैसे फीफा वर्ल्ड कप हो गया, ओलंपिक गेम्स हो गए, एशियन गेम्स हो गए, क्रिकेट हो गया, हॉकी हो गया, ये सारे गेम्स वहाँ पे ऑलरेडी चैनल पे अपलोड हैं, आप देख सकते हैं। सबसे ज़्यादा वर्ल्ड कप किस देश ने जीते हैं, यानी कि वर्ल्ड कप की मैं बात करूँ तो फीफा वर्ल्ड कप, तो ये सबसे ज़्यादा ब्राज़ील ने जीता है, ठीक है। देखिए ये एक लिस्ट है जो अब तक का सबसे ज़्यादा स्पोर्ट्स कितने मैच किसने जीते हैं, तो ब्राज़ील ने देखिए पाँच बार जीता है, उसके बाद जर्मनी ने जीता है चार बार, देखिए फ्रांस की बात करूं तो फ्रांस ने दो जीते हैं, एक 1998 में, उसके बाद 2018 में जीता है। ठीक है, अब फाइनल पोजीशन की बात करूं तो फीफा वर्ल्ड कप 2018 में फाइनल पोजीशन क्या रही है टीमों की, तो आप जैसा कि देख रहे हैं चैंपियंस कौन हुआ था, चैंपियंस हुआ था आपका फ्रांस। फ्रांस जो है चैंपियंस हुई, तो उसके बाद क्रोएशिया जो थी सेकंड पोजीशन में, यानी फाइनल मैच हुआ था। थर्ड प्लेस पे थे बेल्जियम और फोर्थ प्लेस पे था इंग्लैंड। ये था फाइनल पोजीशन। चलिए गाइज फिर स्टार्ट करते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट हुआ। आई होप कि अगर ऊपर आपने अच्छे से ध्यान से देखा होगा तो ये क्वेश्चन ऑलरेडी बता सकते हैं। फीफा वर्ल्ड कप का ये कौन सा संस्करण था? ये 21वां संस्करण था। ठीक है, फीफा 2018 में कुल कितने देश टीम ने भाग लिया था? कुल 32 टीमों ने भाग लिया था। ठीक है, फीफा वर्ल्ड कप में कुल कितने मैच खेले गए थे? तो ये फीफा वर्ल्ड कप 2018 में कुल 64 मैच खेले गए हैं। ठीक है, तो फीफा वर्ल्ड कप का मैच कब से कब तक चला था? ये 14 जून से 15 जुलाई तक चला था। फीफा 2018 वर्ल्ड कप मैच किस देश में खेला गया? तो ये कहाँ खेला गया है? ये रशिया में हुआ है। ठीक है, फीफा वर्ल्ड कप 2018 का विजेता कप कौन सा था? सॉरी, विजेता टीम कौन सी थी? विजेता टीम थी फ्रांस की। फीफा वर्ल्ड कप का उप विजेता देश कौन था? उप विजेता था क्रोएशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2018 फीफा वर्ल्ड कप में सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी ऑफ द टूर्नामेंट कौन रहा है? सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी ऑफ द टूर्नामेंट कौन रहा है आप बता सकते हैं? ये थे लूका मॉड्रिक। फीफा 2018 में सबसे ज़्यादा गोल किस देश के खिलाड़ियों ने मारा? तो ये सबसे ज़्यादा खिलाड़ी थे ये बेल्जियम के टोटल 16 इन्होंने गोल दागे थे। फीफा 2018 में गोल्डन शूज़ किस खिलाड़ी को मिला है? तो गोल्डन शूज़ मेरा हैरी केन को, ये इंग्लैंड के रहने वाले हैं। फीफा वर्ल्ड कप में गोल्डन बॉल किसको मिला है? गोल्डन बॉल मिला है लुका मॉड्रिक को। फीफा वर्ल्ड कप में गोल्डन ग्लव्स किस खिलाड़ी को मिला है? तो गोल्डन ग्लव्स मिला है थेबॉट कोर्टोइस को। फीफा वर्ल्ड कप 2018 का शुभंकर कौन था? देखो फीफा वर्ल्ड कप 2000 शुभंकर का था जेवी वका। गाइज मैं यहाँ पे ऑप्शन इसलिए नहीं पढ़ रहा हूँ कि ऑप्शन पढ़ने में थोड़ा टाइम लगता है, वीडियोस बड़ी हो जाती है, तो मैं ऑप्शन ना पढ़ के सीधे जो करेक्ट आंसर है उसको बता रहा हूँ। ठीक है, आप देख लीजिएगा कि वीडियो को पॉज करके। फीफा वर्ल्ड कप 2026 का आयोजन किस देश में हो? देखो 26 का आयोजन हमने बताया था अमेरिका, मैक्सिको और कनाडा तीनों संयुक्त रूप से आयोजित कराएंगे FIFA world cup 2026। FIFA world cup 2022 का आयोजन किस देश में होगा? तो 2022 का आयोजन कतर में होगा। Very very important.
किस देश ने पहला मैच फीफा वर्ल्ड कप 2018, यानी किस देश ने अपना पहला मैच का खेला था? ये पनामा और आइसलैंड ने खेला था पहला मैच। फीफा वर्ल्ड कप 2018 विजेता देश फ्रांस के कोच का क्या नाम है? देखिए फ्रांस के कोच का नाम है ये दीदी दिदियरे डेस चैम्पस। हालांकि आप समझ सकते हैं, इसको याद ऐसे कर लें कि चैंपियंस कौन सा देश हुआ, फ्रांस चैंपियन हुआ, तो डिडियरे चैम्पस इनका नाम है, इसको याद हो जाएगा। फ्रांस के कप्तान का नाम क्या है? तो ये ह्यूगो लॉरिस। इसलिए पूछा जा सकता है कि आ, अभी भाई टीम जीती हुई है, वर्ल्ड कप बहुत इंपॉर्टेंट होता है फीफा वर्ल्ड कप, इसलिए पूछा जा सकता है। फीफा वर्ल्ड कप के फेयर प्ले ट्रॉफी किस देश ने जीता? वेरी इंपॉर्टेंट, ये फेयर प्ले ट्रॉफी जीता है स्पेन ने। स्पेन ने फेयर प्ले ट्रॉफी जीती है। फीफा वर्ल्ड कप विजेता टीम को कितने रुपए की राशि दी जाती है? जो टीम जीतती है उसको 222 करोड़ रुपए की राशि दी जाती है। फीफा वर्ल्ड कप में मैन ऑफ द मैच किस प्लेयर को दिया गया? तो मैन ऑफ द मैच देखो जिसको दिया गया एंटीनो ग्रिज़मान को दिया गया है, ठीक है, मैन ऑफ द मैच. उप विजेता टीम को कितने रुपए की राशि इनाम के रूप में दी जाती है? तो वो एक सौ इक्यानवे करोड़ रुपए उप विजेता टीम को दी जाती है। फीफा का मुख्यालय कहाँ स्थित है? फीफा का मुख्यालय ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में स्थित है। ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है कि पूछ सकता है फीफा का, क्योंकि ये अभी नए स्पोर्ट्स में है। रूस की करेंसी का नाम क्या है? रूस की करेंसी का रूबल है। मैंने इसको इसलिए ऐड किया हुआ है कि अभी रूस में हुआ है तो आपको एटलीस्ट ये पता होना चाहिए कि करेंसी क्या है वहाँ की, ये पूछा जा सकता है। और एक तो करेंसी उन्होंने हंड्रेड हंड्रेड डॉलर की डाक टिकट भी जारी किया है, इसलिए आपको ये इम्पोर्टेंट बन जाता है। फीफा की स्थापना किस वर्ष में हुई? तो फीफा की स्थापना 1904 ईस्वी में हुई थी। फीफा के कुल राष्ट्रीय संघ सदस्य देश कितने हैं? तो फीफा कुल राष्ट्रीय संघ सदस्य देश हैं इक्कीस, ट्वेंटी वन, ठीक। क्रोएशिया की राजधानी का नाम क्या है? देखिए क्रोएशिया की राजधानी का नाम मैंने इसलिए ऐड किया हुआ है कि क्रोएशिया उपविजेता टीम रही है। कभी-कभी आपको विजेता से न पूछकर उपविजेता का नाम पूछ सकता है, और नाम पूछ सकता है तो हो सकता है क्रोएशिया इंपॉर्टेंट रहा है, इस बार आया है, तो ये भी पूछ सकता है कि उसकी कैपिटल का क्या नाम, तो उसकी कैपिटल का नाम है जागरेब, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये जागरेब। फ्रांस ने अब तक कितने फीफा वर्ल्ड कप मैच जीते हैं? तो देखिए दो मैच जीते हैं, एक 1998 में जीता था, एक 1998 में, सॉरी में, दूसरा 2018 में जीता है। हैरी केन जिन्होंने गोल्डन शूज़ का अवार्ड जीता वो किस देश के हैं? तो हैरी केन हैं इंग्लैंड के खिलाड़ी हैं। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, फीफा 2018 वर्ल्ड कप में बेस्ट यंग प्लेयर्स का अवार्ड किसने जीता है? तो बेस्ट यंग प्लेयर्स का अवार्ड जीते हैं किलियम, किलियन एम्बाप्पे। अब एक बार फिर से देख लेते हैं यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट फैक्ट बन सकते हैं, क्वेश्चन है। देखो गोल्डन बॉल अगर की बात करें तो गोल्डन बॉल कौन जीता है? गोल्डन बॉल ये हैं, उनके फिगर भी देख सकते हैं, फोटो भी देख सकते हैं। लुका मोड्रिक ये क्रोएशिया के रहने वाले हैं। गोल्डन शूज जीता है आपके हैरी केन इंग्लैंड के, और गोल्डन ग्लव्स जीते हैं थेबॉट कॉर्बोटिस, कॉर्टोइस, ये बेल्जियम के रहने वाले हैं। और ये यंग प्लेयर्स का अवार्ड जो जीता है ये किलियन एम्बापे, ये फ्रांस के रहने वाले हैं। फेयर प्ले ट्रॉफी जो जिस जीती है वो है स्पेन, स्पेन के फेयर प्ले ट्रॉफी का अवार्ड जीता है। तो गाइज आई होप इस वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा प्लीज़ उसे लाइक करें, दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। यदि आप वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि हमारी आने वाली इंपॉर्टेंट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। Thank you, thank you for watching.